दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, जय माता दी। दोस्तों दोस्तों आप सभी को जो भी पुरुष हैं उन्हें एक अच्छी वाइफ चाहिए। आप हर व्यक्ति चाहता है कि उसकी वाइफ जो हो वो उसके अनुसार चलने वाली हो और समझदार हो, कुल का तारण करने वाली हो। हर माता चाहती है कि उसके बेटे को जो वधू मिले, जो उसकी बहू हो, वो बहुत ही सुशील हो, संस्कारी हो और कुल को तारने वाली हो। अगर आप चाहते हैं कि आपके बेटे को ऐसी बहू मिले, ऐसी वाइफ मिले जो आपके घर को अच्छे से चलाए और आपको बहुत ज़्यादा ही लाइफ में सुकून मिल जाए और आपके बेटे का घर संसार बहुत अच्छे से चले, या आप चाहते हैं कि आपको एक ऐसी वाइफ मिले जो आपके लिए बहुत ज़्यादा खास हो और मन की इच्छा से चलने वाली हो, आपके इच्छा के विरुद्ध ना जाए। और अगर ऐसी वाइफ आपको मिल जाती तो निश्चित ही आप अपने इस मृत्युलोक में ही स्वर्ग की अनुभूति करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको एक अच्छी वाइफ मिले और आपके हिसाब से चलने वाली हो तो दुर्गा सप्तशती में एक ऐसा मंत्र है जो आपको बहुत ज़्यादा ही मनोहर पत्नी प्राप्त करा सकता है। एक ऐसा मंत्र जो बहुत ही अद्भुत है, बहुत ही खास है, लेकिन उसका प्रयोग अगर अच्छे से किया जाए, सटीकता से किया जाए, सही विधि से किया जाए तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूरी होती है, आपका मनोरथ सिद्ध होता है। दोस्तों जानेंगे ये उपाय कौन सा है, उपाय की विधि बताएंगे आपको। अगर आप चाहते हैं कि आपको एक अच्छी वाइफ मिले तो आप इसके लिए ये उपाय ज़रूर करें। दोस्तों उससे पहले आपको एक जानकारी दे दें, जिस दुर्गा सप्तशती के एक मंत्र से हम ये आपका उपाय बता रहे हैं, आपकी एक मनोकामना सिद्ध करने के लिए केवल एक मंत्र काफ़ी है। तो उस दुर्गा सप्तशती का एक एक मंत्र कितना सिद्ध है ये अपने आप में ही बहुत ही खास बात है। दुर्गा सप्तशती का एक एक मंत्र अपने आप में सिद्ध है और दुर्गा सप्तशती का पाठ करवाना आपकी हर मनोकामना की सिद्धि को दर्शाता है। आपके सभी मनोरथ पूर्ण हो सकते हैं, किसी भी प्रकार की समस्या है वो दूर हो सकती है सिर्फ दुर्गा सप्तशती के पाठ से। अगर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करवाना चाहते हैं, इस दुर्गा सप्तशती के पाठ में बहुत शक्ति है, बहुत सामर्थ्य है। तो अगर आप करवाना चाहते हैं तो उसकी बुकिंग हमारे यहाँ करवा सकते हैं। बुकिंग चल रही है, 20 मार्च लास्ट डेट है, लेकिन अगर 25 या 15 हज़ार वाली बुकिंग आप करवाते हैं तो उसके लिए आपको जल्द से जल्द संपर्क करना होगा, क्योंकि उसकी बुकिंग लिमिटेड है, बहुत ही लिमिटेड स्लॉट हैं। आगे बढ़ते हैं, उपाय जानेंगे, लेकिन हम आपको इतना ज़रूर कहेंगे उपाय आप करें, लेकिन अगर आपकी ये इच्छा या कोई भी इच्छा है तो आप कम से कम ग्यारह सौ रुपये वाला पाठ अवश्य करा के देखें। अगर आपको और ज़्यादा सामर्थ्य नहीं है या ज़्यादा आप निवेश नहीं करना चाहते हैं, ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते हैं, तब ग्यारह सौ रुपये वाले पाठ से आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिल सकता है। उपाय की ओर बढ़ते हैं। उपाय में ये मंत्र आपको बता देते हैं पहले, क्योंकि इसी मंत्र का जो है मेन काम है, मेन विधि है, प्रमुख ये मंत्र है। मंत्र है ओम पत्नीम मनोरमाम देहि मनोवृत्तानुसारिणीम तारिणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। इसे अच्छे से याद कर लीजिए, नवरात्रि आने तक पढ़ लीजिए। ओम पत्नीम मनोरमाम देहि मनोवृत्तानुसारिणीम तारिणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। इस मंत्र को आपको आगे ओम लगाना है, ये मंत्र आपको जप करना है माला से। पंचमी तिथि, पांचवा नवरात्रा, उस दिन आपको इस मंत्र की विधि करनी है। पूरे विधि आज, आज आपको बताते हैं और बहुत ही खास प्रयोग है। वैसे तो पूरी नवरात्रि आप कर सकते हैं, लेकिन केवल पंचमी को भी काम आपका बहुत ही खास हो जाएगा। पंचमी तिथि को आप नित्य जो माता का पूजन करते हैं, पूजन करने के बाद में मंदिर में बैठ करके कमल गट्टे की माला से इस मंत्र की आपको 21 माला लगातार करनी है, बिल्कुल ध्यानमग्न होकर के। और नवरात्रि में जो नियम हैं, जो जो नियम निभाने चाहिए आपको आपको या हर सनातनी को, वो बहुत ज़्यादा खास नियम होते हैं और उन नियमों को निभाने वाले ही इन उपायों से अपने मनोरथ सिद्ध कर पाते हैं। वो नियम की लिस्ट आपको मिल जाएगी, आप सर्च करेंगे कि नवरात्रि नियम अतुल त्रिपाठी, ऐसा सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगी हमारी वीडियो जिसमें हमने नियम बताए हैं, पिछले साल बताए थे। तो इस मंत्र की आपको 21 माला करनी है कमलगट्टे की माला से, और माला करने के बाद में उस माला को आपको यमुना या गंगा नदी में या आपके पास में जो भी नदी हो, नदी में जाकर के प्रवाहित कर देनी है। नवमी को, नवमी को शाम को जाकर के आपको प्रवाहित कर देनी है, तो आपके मनोकामना सिद्ध हो जाएगी और आपको इसका बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। अगर आप अपने पुत्र के लिए कर रही हैं, माता जो माता बहनें कर रही हैं, अपने भाई के लिए कर रही हैं, तो उनके लिए ये एक विशेष उपाय होने वाला है। और बस एक विशेष विधि आपको ये करनी होगी, अगर आप किसी और के लिए कर रहे हैं तो जो पुत्र है या भाई है तो उसके लिए मन में प्रार्थना कर लेनी है कि ये मंत्र जो जप, मंत्र जप करने से पहले ही कि ये मंत्र जो जप कर रही हूँ मैं, ये इस काम के लिए उनके लिए है। तो ये उपाय आपका बहुत ही ज़्यादा सिद्ध उपाय है और इससे आपकी निश्चित रूप से मनोकामना पूरी होने वाली है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। उसके साथ साथ Instagram पर फॉलो कर सकते हैं और अनुष्ठान की बुकिंग जल्द से जल्द करवा लें। कम से कम ग्यारह सौ रुपये वाला पाठ तो अवश्य कराएं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।